व्यद्बी मामले विच पंजाब अते हर्याना हाइकोर्ट ची पंजाब सरकारवलों पूजनी गुरू संत डॉक्टर गुरुमीत रामरहिम सिंग्जेंसा दे खलाब जारी किते गे पॉडक्शन वरंड समन्दी सुनवाई हुई है इज़रान हाइकोर्ट सुबा सरकारदियां दलीला ना सहमत नहीं हुई पूजनी गुरुजी दे वकीला वलों अगाउ जमानत दी अर्जी भी लगा देते गई है क्योंकि पंजाब पुल्स वलों गरिफ्तार करंदी मन्शा ते शक जाहिर किता गया पंजाब सरकार दे पंजाब सरकार हेट्री अदालत को जान दियां ताप पटीशन करता दी अगाउ जमानत दियर्जी सुनवाई करने बंदी है एननौं हेट्री अदालत नों गरिफ्तारी वरंट जारी हों तो बाग कटों कट सात दिन तक दा समय मिलना बंदा ताकि एना दा उपरली अदालत विच जाके राहत लेंदा पूरा हक बरकरा रहे। इस तो बाद पंजाब सरकार दे एड़ोकेट जेनरल डियस पटिवालिया ने सरकार नाल मश्वरा करने अगली तरीक दी मंग की थी। तहाई कोट ने इस मामली दी कारवाई 6 जनवरी तक ले मुल्त भी कर देती है। देखिए इन्होंने SIT ने जो है एक प्रोडक्शन वरंट की अप्लिकेशन लगाई थी फरीद कोट में 29th of October को प्रोड्यूस कराने के लिए हमने उसको चैलेंज किया था लीगल ग्राउंच पे और मेरिट्स पे भी जिसको पिछली डेट पे कोट ने स्टे कर दिया था और य जिसका हमने विरोध किया है और लीगल ग्राउंच ऑल्सो कि वो प्रोडक्शन वरंट पे ले जाके अरेस्ट नहीं कर सकते सेकिंड और मेरिट्स ऑल्सो केस के मेरिट्स पे भी कोट ने एक उनसे क्वेरी पुट करी थी एजी साब से कि अगर आप इनको हर्याना से को बताएंगा है अगली देट 6 जनवरी लगी है कोट की ओपनिंग पे और उस दिन इस बात पर भी अर्गुमेंट होगा और बाकी चीजों पर भी होगा कि वेदर प्रोडक्शन वारंट इशू इस बात के लिए हो सकते हैं कि उनकी अरेस्ट की जाए अधर लीगल इशू जो भी है जो हमने चालेंज किये हैं पंजाब कवर्मेंट किस के रिलेटे इनको प्रोडक्शन वारंट पे लेना चाहते हैं इस समय जो पंजाब सरकार है वो एस एफायार में इनको एरेस्ट करना चाहती है इसा उनकी खुद की अप्लिकेशन है और इसलिए वो हो रही है दो बार पूश्चाच हो चुकी है जो कि एजी साब ने खुद पिछली डेट पे अग्यूमेंट किया था कि हम जाके जेल में इंटेरोगेशन करना चाहते हैं क्योंकि कोट प्रडक्शन वारं उनको स्टे कर रही थी तो उन्होंने जेल में जाके दो बार इंटे देस्ट अपदेट सबसे पहले